हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आप देख रहे हैं अपना YouTube channel Star Payal Vats. मैं पायल शर्मा आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करती हूँ, स्वागत करती हूँ। तो आज हम बात करेंगे कि हमारी head voice और chest voice में क्या डिफरेंस है, या आप ऐसे कह सकते हैं कि हम कैसे पहचानें कि हमारी head voice क्या है और chest voice कौन सी है। तो फ्रेंड्स, जब भी हम गाना सीखते हैं या म्यूज़िक सीखते हैं, बेसिकली मैं वोकल की बात कर रही हूँ, तो हमें दो तरीके की वॉइसेस बताई जाती हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया है कि हमारा इंडियन क्लासिकल म्यूज़िक मेडिटेटिव है, मेडिटेशन बेस्ड है और इससे आप बहुत स्मूथिंग इफेक्ट अपने अंदर पा सकते हैं। head voice और chest voice, इसका डिफरेंस भी आपको ऐसे ही पता चलेगा। जब आप कभी गाना गाएंगे तो आपको समझ में आएगा कि हमारी head voice क्या है और chest voice क्या है। chest voice हमारी नेचुरल आवाज़ है, या हम सीधे शब्दों में ऐसे कह सकते हैं कि यह हमारी आवाज़ का लोअर रेंज है, मंद्र सप्तक। जब भी हम गाना गाते हैं या मंद्र सप्तक का रियाज करते हैं या मंद्र सप्तक में कुछ भी गाते हैं तो हमारी आवाज़ बहुत गूंजती है और उसकी वाइब्रेशन आपको अपने हार्ट पे और चेस्ट पर फील होती है। जब आप उसको फील करते हैं तो आपको समझ में आता है कि यह हमारे अंदर गूंज रही है। जब भी हम किसी लोअर ऑक्टेव में कुछ गाते हैं तो हमारी आवाज़ बहुत ज़्यादा गूंजती है और वो गूंज कर खासकर हमारी चेस्ट पर हमारे को फील होती है, इसलिए खासकर इसको chest voice बोलते हैं। एक एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ कि जैसे जब हम मंद्र सप्तक का रियाज करते हैं या मंद्र सप्तक में कुछ गाते हैं या लोअर ऑक्टेव में कुछ गाना गाते हैं तो कैसे हमारी आवाज़ गूंजती है, आइए देखते हैं और सुनते हैं। तो यह एक chest voice का एग्जाम्पल है, आप ध्यान से सुने, ध्यान दें। सा नी धा पा मा गा रे सा। ओम का उच्चारण करेंगे और महसूस करें कि आपको अपनी वॉइस कहाँ पर महसूस हो रही है। ओम आपने नोटिस किया होगा कि जैसे हम नीचे बढ़ते जा रहे हैं, मीन्स अपनी वॉइस से नीचे, अपने मंद्र सप्तक से नीचे की ओर आ रहे हैं, वैसे ही हमारी आवाज़ में गूंज यानी वाइब्रेशन बढ़ती जा रही है। जैसे एक गाना लेते हैं, बयाना धरो ओ बलमा, बयाना धरो ओ बलमा। आप नोटिस करोगे कि आपकी चेस्ट में यहाँ वाइब्रेट हो रहा है, मीन्स आपकी आवाज़ यहाँ चेस्ट में वाइब्रेट हो रही है। इसी को हम chest voice बोलते हैं। यह हमारी नेचुरल वोकल रेंज होती है जो हमारी लोअर ऑक्टेव से स्टार्ट होती है। आइए अब जानते हैं head voice क्या है। जैसे कि आप समझ गए होंगे कि इनमें बेसिक डिफरेंस यही है कि एक लोअर है और एक हायर है। तो यह जो हम head voice की बात कर रहे हैं तो यह एक हायर ऑक्टेव से स्टार्ट होती है। जैसे सा रे गा रे सा। आप फील करोगे कि आपकी आवाज़ यहाँ हेड में रोटेट, आपको गूंज महसूस होगी। सा रे, आप नोटिस करोगे कि आपकी आवाज़ यहाँ हेड में गूंज रही है। तो आपने देखा कि कैसे हमारी हेड में गूंजती है, इसलिए इसको head voice बोलते हैं। मीन्स हायर ऑक्टेव की आवाज़ हमारे हेड में गूंजती है। तो मैं आशा करती हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि जब हम आपस में बातें करते हैं तो वो लोअर ऑक्टेव में होती हैं, और जब हम चिल्लाते हैं या बहुत ज़ोर से बोलते हैं तो वो हमारी head voice होती है।
उम्मीद करती हूँ आपके लिए यह वीडियो लाभदायक होगी, आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आई है तो जल्दी से लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में अपने भाव हमारे तक ज़रूर पहुँचाएँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के वीडियो में बस इतना ही, आगे नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए जय श्री राम, धन्यवाद, नमस्ते जी। गाते रहो, गुनगुनाते रहो।